Infinix Note 10 camera test and review. So यहाँ पर मैं infinix Note 10 के कुछ Camera Test एंड फीचर्स के बारे में एक्सप्लेन करना चाहता हूँ जो शायद आप लोगों के लिए यूज़फुल हो सकता है। जो infinix Note 10 है इसमें जो कैमरा का जो कैपेसिटी है इस 48 मेगापिक्सल का बैक कैमरा है, रियर कैमरा जो मेन कैमरा है। Then इसके बाद डाउन साइड का जो है वो टू टू मेगा पिक्सल्स के दो कैमरास है। टोटल infinix Note 10 में तीन कैमरास मिलते हैं with ultra LED flash light. And जो फ्रंट का कैमरा है it's a sixteen mega pixel. तो जैसे आप कैमरा के मोड्स में जाते हैं infinix Note 10 के, तो यहाँ पर आपको कई सारे ऐसे न्यू फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि अगर मैं फर्स्ट ऑप्शन पे जाऊँ तो यहाँ पर वीडियो का ऑप्शन है एंड then first number पर आता है यहाँ पर ए आई कैमरा। ए आई कैमरास में आप जैसे टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको एच डी आर का एक ऑप्शन मिलता है जिसमें आप अपनी पिक्चर की क्वालिटीज़ को बेटर बना सकते हैं और यहाँ पर आप दोनों ऑप्शन को मोड भी कर सकते हैं। जैसे कि अब let's example मैं इस कैमरा से एक कैप, सिंगल लाइन का कैप्चर किया जिसके आपको क्वालिटीज़ पता चला। जैसे कि मैं इसको कैप्चर करूँ, so now let me show you. तो जो पिक्चर क्वालिटी यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये आपको थोड़ा सा यहाँ पर ब्लर जैसा दिखेगा, राइट। तो पिक्चर मैंने प्रॉपरली लिया बट फिर भी यहाँ पर अगर आप जूम साइज करेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ब्लर दिखेगा। अब let me show you once again. तो यहाँ पर मैं एक और पिक्चर क्वालिटी लेता हूँ। अब let's example इस माउस को मैं पिक लेता हूँ। तो ये जो है ए आई कैमरा के थ्रू मैं ले रहा हूँ and now let me show you. तो यहाँ पर जब मैं जूम करता हूँ तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो पिक्चर क्वालिटी यहाँ पर इसमें थोड़ा ज़्यादा बेटर आता है। अब यहाँ पर डिपेंड करता है कि आप लाइटनिंग कंडीशन आपका कैसा है, कैसे लाइटिंग में आप फ़ोटो कैप्चर करते हैं, because वो फर्स्ट इंप्रेशन होता है। इवनिंग टाइम में अगर आप लेंगे तो आपको एक इसमें फीचर मिल जाता है जो कि है नाइट मोड का, जिसके थ्रू आप और भी ज़्यादा बेटर क्वालिटी वाले पिक्चर्स ले सकते हैं सुपर नाइट वाले ऑप्शन से। ये ऑप्शन आपके लिए नाइट में ज़्यादा यूजफुल होगा अगर नाइट्स में आप ज़्यादा पिक्चर लेते हो। अब let's example मैं अपने फिंगर का एक लेता हूँ जिससे कि थोड़ा सा आपको आइडिया हो जाएगा। ओके, तो इसमें एक पोर्ट्रेट ऑप्शन मिलता है। सो अगर मैं पोर्ट्रेट के ऑप्शन पे टैप करूँ then tap on it. So now यहाँ पर जो पोर्ट्रेट का जो ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे बेटर मिलता है। सो, एकदम ऑब्जेक्ट में मेन फोकस है एंड then उसके बाद यहाँ पर आपको जूम करने पर पिक्चर क्वालिटी ज़्यादा बेटर मिलता है पोर्ट्रेट में, as you can see that. मतलब मोस्टली स्मार्टफोन आपने नोटिस किया होगा कि यहाँ पर आपको ब्लर जैसा एक ऑप्शन देता है जैसे आप पूरा जूम करते हैं, लेकिन infinix Note 10 का जो कैमरा क्वालिटी है इट्स कम्प्लीटली माइंड ब्लोइंग. और मैंने कि अफोर्डेबल कम प्राइस में अच्छे क्वालिटी वाला कैमरा क्वालिटी आपको इसमें मिलता है। Let me show you.
So it's completely awesome. तो इसमें चार कैमरास के ऑप्शन मिलते हैं। पहला है ए आई कैमरा, जिससे आप, आप परफेक्ट टाइप का इमेज ले सकते हैं। इसके बाद ब्यूटीज कैमरा है, जो स्पेशली इतना ज़्यादा यूज़फुल नहीं है, लेकिन जो मेन है पोर्ट्रेट का है। एंड नाइट में अगर आप फोटो क्लिप्स लेते हैं तो आपको सुपर नाइट का एक ऑप्शन मिलता है। अब यहाँ पर जैसे आप टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन मिलता है। infinix Note 10 में आपको स्लो मोशन का भी ऑप्शन मिलता है, जो आप इससे रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब लेट्स एग्जांपल मैं स्लो मोशन के ऑप्शन पे टैप करता हूँ एंड यहाँ पर एक वीडियो को रिकॉर्ड करता हूँ। सो इसका देखिए कि स्लो मोशन का ऑप्शन कैसा मिलता है। अब इसमें आप एडिट कर सकते हैं कि कितने पार्ट को आपको स्लो मोशन में सेट करना है। तो लेट्स मैं इतने पार्ट्स को रखता हूँ एंड then play. तो ये स्लो मोशन में प्ले हो रहा है। So it's completely good, right? आप लेट्स से यहाँ पर जो सुपर नाइट वाला ऑप्शन फीचर है उसका यूज़ करके एक पिक्चर में क्लिक करता हूँ, तो इसमें देखते हैं पिक्चर क्वालिटी कैसा मिलता है। सुपर नाइट मोड वाले ऑप्शन का अगर आप यूज़ करेंगे पिक्चर क्वालिटी के लिए तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग के लिए टाइम लेता है, बिकॉज आपके पिक्चर को बेटर बना था। और यहाँ पर जो सुपर नाइट वाला मोड है infinix Note 10 का, इसमें पिक्चर क्वालिटी आप देखेंगे तो ज़्यादा बेटर है as compare to portrait in A I camera, right. तो इस, तो इस पिक्चर को देखना एंड uh, इसके बाद जो मैंने पिक्चर क्लिक किया इस पिक्चर को देखना, दोनों में बहुत डिफरेंस है। ये पिक्चर इतना जितना क्लियर नहीं दिख रहा है उससे कई ज़्यादा ये पिक्चर क्लियर दिख रहा है, राइट। तो सुपर नाइट अगर आप infinix Note 10 में अगर आप नाइट में फ़ोटो लेंगे तो आपको सुपर नाइट वाले फीचर का यूज़ करना है, जिससे कि पिक्चर क्वालिटी बेटर आपको मिले and it's completely worth it and useful. इसके बाद जैसे आप एआई के ऑप्शन के जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक 48 मेगापिक्सल का एक ऑप्शन मिलेगा, वो आपको सिंपली ऑन करना है। उसके बाद अगर आप एक पिक्चर लेते हैं तो लेट्स मैं फिर से इसे पिक्चर लेता हूँ तो देखते हैं कि इसे कैसा क्वालिटी मिलता है। तो अभी ये 48 मेगापिक्सल वाला ऑप्शन मैंने ऑन किया है एंड इसके थ्रू मैंने पिक लिया है। तो इसमें और सुपर नाइट वाले में दोनों में अगर आप डिफरेंस देखेंगे तो ये पिक्चर सुपर नाइट वाला जो फीचर है, जो पिक्चर है वो ज़्यादा क्लियर दिख रहा है as compare to 48 megapixel. And zoom करूँ, लेकिन इसमें ब्लर का जो ऑप्शन है बहुत ही कम दिख रहा है। जो एज साइज़ है वहाँ पर पिक्चर क्वालिटी और भी ज़्यादा बेटर आ रहा है as compare to this one. ये सुपर नाइट मोड वाला पिक्चर, लेकिन इसमें ये ज़्यादा शाइनी मार रहा है as compare to 48 megapixel feature का यूज़ करके।
तो यहाँ पर पिक्चर की क्वालिटी को और थोड़ा समझाने के लिए मैंने आ, मैं यहाँ इस infinix Note 10 के कैमरा से यानी कि 48 मेगापिक्सल एंड जो एक और ऑप्शन है सुपर नाइट वाला ऑप्शन, ये दोनों का यूज़ करके मैं कुछ फ़ोटोग्राफ्स क्लिक करूँगा जो आपको वीडियो के एंड में दिख जाएंगे, जिसके थ्रू मैंने मॉर्निंग में मैं मॉर्निंग में कुछ फ़ोटो क्लिक करूँगा एंड नाइट टाइम में कुछ फ़ोटोज़ को क्लिक करूँगा, जिससे कि आपको ये आइडिया आ जाएगा कि infinix Note 10 का कैमरा क्वालिटी कितना ज़्यादा बेटर है। अगर आप मॉर्निंग में या नाइट टाइम में फ़ोटो अगर आप क्लिक करते हैं infinix Note 10 के 48 मेगापिक्सल का कैमरा का यूज़ करके, देन आपको पिक्चर क्वालिटी मालूम पड़ जाएगा। तो यहाँ पे जो पिक्चर क्वालिटी लूँगा मैं ओनली 48 मेगापिक्सल वाले, और सेकंड नाइट में जो लूँगा वो सुपर नाइट वाला जो फीचर है infinix Note 10 का, उसके थ्रू फ़ोटो क्लिक करूँगा, तो जो आपको वीडियो के सेक्शन में मिल जाएगा। और।
ओवरऑल अगर मैं कहूँ तो infinix Note 10 का जो कैमरा है प्राइस टैग के हिसाब से बेटर है। आप विदाउट एनी डाउट अगर आपको कैमरा क्वालिटी चाहिए और आपका बजट 10 से बारह हज़ार के बीच में है तो विदाउट एनी डाउट आप infinix Note 10 के लिए जा सकते हैं, बिकॉज इसमें look wise, design wise, performance wise में बारह हज़ार में बहुत कुछ मिलता है और बारह हज़ार में छः जी बी रैम मिलता है, तो और क्या चाहिए गाइस।